हाय, मेरा नाम है श्रेयांश और कैसे हो आप सभी लोग। मैं आप लोगों को एक बार फिर से स्वागत करता हूँ FlutterFlow के एक नए वीडियो में। और आज की जो वीडियो होगी उसमें हम लोग ऑनलाइन कोर्स करने का जो ऐप बनाते हैं उसका यूआई डिज़ाइन तैयार करेंगे। उसके बाद मैं बैकएंड बनाऊंगा, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। आप लोग का ये रिक्वेस्ट था कि मैं यूआई डिज़ाइन की जो वीडियो है उसे बता के बनाऊँ कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्या ऐड कर रहा हूँ और कैसे इमेजेस ऐड कर रहा हूँ, ये सारी चीज़ें। तो ठीक है, अब से हम लोग जो भी यूआई डिज़ाइन की videos आएंगी ज़्यादातर वो हमारे वॉइस रहेगा, उसमें हम बताएंगे कि उसमें क्या और कैसे बनाना है, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमेशा तरह आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और एक चीज़ इन्फॉर्मेशन और है कि आपको अगर कोई भी यूआई चाहिए तो वो मेरे वेबसाइट पे अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके उसको परचेज़ कर सकते हो, ठीक है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हम लोग को पहले प्रोजेक्ट क्रिएट कर, क्रिएट करना है, तो यहाँ पे हम लोग प्रोजेक्ट का नाम डाल देते हैं, देन पैकेज नेम। अभी फ़िलहाल में मैं नॉर्मल ही रखता हूँ, मैं कुछ ज़्यादा कुछ कर नहीं रहा इसमें क्योंकि मैं बाद में इसको चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। तो हम लोग सीधे हमारा डिफ़ॉल्ट है इसको हटाते हैं, हम लोग नया कुछ थीम चूज़ करते हैं। नए थीम में देखते हैं कि हमारे पास कुछ अगर अच्छा हो तो उसको चूज़ करेंगे, नहीं तो इसको रहने देंगे। टेक फ्यूचर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप करता हूँ। यहाँ पे हमको firebase इंटीग्रेट नहीं करना है फिलहाल यूआई डिज़ाइन करते समय, तो मैं स्टार्ट बिल्डिंग करता हूँ, ठीक है। ये हो गया आपका। और चलते हैं पहले कलर्स में। कलर्स में जो प्राइमरी कलर आपका ये दे दिया है, लेकिन मैं काम करता हूँ कि एक्सप्लोर प्रोजेक्ट कलर में आता हूँ, देखता हूँ कि कोई और कलर जो सबसे अच्छा लगता हो। मॉडर्न बिजनेस का ये वाला काफ़ी शूट करता है और काफ़ी ऐप्स में होता है ये कलर। नीचे आते हैं और मैं ये भी सही नहीं लग रहा है, ये भी नहीं सही है, टेक एआई का नहीं। एक काम करता हूँ, जो डिफ़ॉल्ट कलर आता है उसी को रखते हैं, ठीक है। जो आपका डिफ़ॉल्ट वाला होता है ये मॉडर्न बिजनेस का ये चीज़। सेव चेंजेस करते हैं, ठीक है। और टाइपोग्राफी में आएंगे तो आपका जो प्राइमरी फॉन्ट फैमिली है इसको हटा करते हैं, मॉनिस्ट्रा करते हैं, मॉनिस्ट्रैट ये है आपका। और इसको मैं कर देता हूँ मॉनिफेस्ट, ये मॉन्टी कार्लो नहीं, मॉन्टी कार्लो नहीं, मॉन्डा नहीं, एक काफ़ी अच्छा फॉन्ट है आपका, उस वो मिल नहीं रहा है। मॉनिस मॉनिस टेरेट नहीं, ये तो हो गया आपका मॉन्टी कार्लो नहीं, ओके मॉन्डा ये है आपका, ठीक है। और ये हो गया हमारा। इसमें एक चीज़ और चेंज करना है, जो हमारा ऐप बार का कलर होगा वो हमें वाइट रखना है, तो उसको भी हम लोग बाय डिफ़ॉल्ट चेंज कर लेते हैं। इसमें आता हूँ, सॉरी इसमें ऐप ऐप डिटेल्स में, उसके बाद नए ऐप बार में आते हैं यहाँ पे, ठीक है। बैकग्राउंड कलर इसको कर देता हूँ मैं प्राइमरी बैकग्राउंड। और एक मिनट में कलर एक चीज़ और चेंज करता हूँ डिज़ाइन सिस्टम में आ, कलर्स में आके जो आपका प्राइमरी बैकग्राउंड इसको मैं कर देता हूँ प्योर वाइट, ठीक है। इसे रुक जाओ, ये वाला प्योर वाइट है आपका सेकेंडरी वाला, तो इसको मैं कॉपी करता हूँ, इसको कर देता हूँ प्योर वाइट, यूज़ कलर करते हैं, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ नॉर्मल वाइट, ठीक है। ये हो गया आपका। उसके बाद अगर बैकग्राउंड मोड डार्क मोड में देखें तो ये प्राइमरी बैकग्राउंड जो होगा प्योर ब्लैक करना पड़ेगा हमें। तो ये आपका ब्लैक प्राइमरी बैकग्राउंड है, सेकेंडरी में ऐसा है, तो बैकग्राउंड जो प्राइमरी का है उसको मैं ब्लैक कर देता हूँ पूरा, ठीक है। यूज़ कलर कर देते हैं, यहाँ तक हो गया। Primary secondary text, primary text, primary में पूरा वाइट है, सेकेंडरी में हल्का सा ग्रे कलर का रहेगा, ठीक। ये हो गया आपका। सेटिंग्स में आते हैं, उसके बाद प्राइमरी बैकग्राउंड में प्योर वाइट है आपका, ओके करते हैं इसको। थोड़ा सा नीचे आते हैं तो ये देखो आपका कुछ इस तरह से लगेगा अगर लार्ज हेडर है। पहली बात तो यहाँ पे मैं आइकॉन जो होगा, आइकॉन का कलर चेंज कर कर देता हूँ प्राइमरी टेक्स्ट का, और टेक्स्ट कलर भी रहेगा आपका प्राइमरी टेक्स्ट का, ठीक है। इसको मीडियम ना रख के इसको मैं, हाँ ठीक है, मीडियम सही लग रहा है तब भी। फॉन्ट फैमिली में कर देता हूँ, जो हमारी प्राइमरी फैमिली है वही रहेगा ये। टेक्स्ट कलर रहेगा प्राइमरी टेक्स्ट का, ठीक है। और स्टाइल कुछ ज़्यादा छोटा बड़ा नहीं करना है हाइट में हमें, वैसे अगर मैं करूँगा तो दिक्कत हो जाएगी, लेकिन रहने दो वैसे ही, आप जैसा है सब ऐसे ही रहने दो, ठीक है। आइकॉन साइज भी सही है हमारा। अब इसमें आते हैं, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, और अगर हम इसको चूज़ करेंगे तो ये देखो अपने आप आपका ये ऐप बार आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं, क्या नाम चेंज करते हैं। यहाँ पर हम लोग करते हैं वेलकम स्क्रीन, ठीक है। वेलकम स्क्रीन रखते हैं यहाँ पे, और ये जो है आपका इसको मैं ऐसे करता हूँ, और यहाँ पे रखते हैं एक पेज व्यू, ठीक। पहले कॉलम तो रख ही देता हूँ यहाँ पे, कॉलम के अंदर रखेंगे पेज व्यू, पेज व्यू रखेंगे, ठीक है। और उसी कॉलम के अंदर हम लोग क्या करेंगे, एक बटन रखेंगे, बटन करते हैं इसको, ठीक। और जो आपका पेज व्यू है सभी साइड से पैडिंग दे देता हूँ टेन की, हटाते हैं इसको, डिलीट करता हूँ, इसको हटा देता हूँ, डिलीट करता हूँ, ठीक है। ये आपका पेज व्यू हो गया। अब पेज व्यू के अंदर हमें रखना क्या है, कॉलम, तो कॉलम रखते हैं पेज व्यू के अंदर, ठीक है। तो ऊपर इमेज रहेगा हमारा एक, और यहाँ पे रखते हैं हम लोग इमेज, ठीक है। ये हमारा इमेज हो गया। एक मिनट में इसको चेंज करता हूँ, स्टडी स्टडी कर देता हूँ। वैसे मेरे पास कोई अभी इमेज है नहीं, मैं मेरे पास रखा नहीं मैंने इमेज कोई। देखते हैं कोई इमेज यहाँ पे हमें मिल जाता है तो।
ठीक है, ये इमेज काफ़ी अच्छा लग रहा है, इसी को ले लेता हूँ मैं, ठीक है। या तो एक काम करता हूँ मैं, पुराना वाला जो इमेज है हमारे पास है सेट में रखा हुआ, उसी को लेते हैं, ठीक है। ज़रूरत नहीं है कि हमें बार बार नया नया इमेज ले, आप इसको इमेज चेंज भी कर सकते हो अपने हिसाब से, ठीक है। तो मैं अभी फ़िलहाल में एक यही इमेज ले लेता हूँ कोई, चलो जैसे ये इमेज हो गई, ठीक है, ये इमेज हो गई हमारी। और इसको मैं अगर ऐसे कर दूँ, ठीक, ये हो गया आपका। उसके बाद आपको एक टेक्स्ट रखना होगा यहाँ सेंटर में, और जो टेक्स्ट होगा इसको सेकेंडरी फैमिली ना करके इसको आप प्राइमरी फैमिली कर दो। मोनिस्टर ट्रेड क्या जो ये था, सॉरी ये वाली जो फैमिली थी इसको रख दो आप। उसके बाद इसे कर दो आप सेमी बोल्ड, ऊपर आ जाओ, इसको कर दो लार्ज में, ठीक है, सेमी बोल्ड 32 साइज रहेगी। यहाँ पे आप अपना कोई टेक्स्ट डाल सकते हो, जैसे मैं अगर यहाँ पे अपने बार्ड एआई से अगर पूछूं कि कोई टेक्स्ट मेरे को दे अच्छा सा, तो मैं आप हेल्प ले लेता हूँ एआई का। I am creating a online course app, suggest me some punch line to show on welcome page, ठीक है। तो यहाँ पर बार्ड से पूछ रहा हूँ मैं, ये देखो आपका वन टैग लाइन है, ये देखो unlock your potential, start learning your journey today. चलो यही ले लेता हूँ मैं, और यहाँ पे आता हूँ, इसको पेस्ट करता हूँ। इस सॉरी ये कॉपी नहीं हुआ था, इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, ठीक है। इसको करते हैं हम लोग सेंटर में, ये हो गया सेंटर आपका, ठीक ना, ये सेंटर हो गया। वैसे आप इसको और भी अगर अच्छा इमेज आपको अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे जो है एक अच्छा सा इमेज रख सकते हो, ठीक है। मेरे पास कोई इमेज है नहीं तो इसलिए मैं नॉर्मल सा इमेज रख रहा हूँ, वैसे आप चाहो तो इसको चेंज कर सकते हो, ठीक है। या तो चलो एक बार हम लोग नया इमेज ही ले लेते हैं ना, आइकॉन इलस्ट्रेशन निकालते हैं, इलस्ट्रेशन फॉर, चलो ये आपका इलस्ट्रेशन हो गया। फ्री पिक से निकालते हैं इलस्ट्रेशन। तो यहाँ पे लर्निंग का इमेज ले लेता हूँ, जैसे ये आपका इमेज काफ़ी अच्छा लग रहा है तो इसका इमेज ले लेता हूँ। और जो भी कॉपीराइट है ये जिन्होंने बनाया है उन्हीं को जाएगा, ठीक है, मैंने नहीं बनाया है ये। तो आप चाहो तो एट्रीब्यूट भी इसमें ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अगर आप अपना इमेज नहीं इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको एट्रीब्यूट ऐड करना काफ़ी ज़रूरी होता है, आपको करना भी चाहिए उस चीज़ को। तो यहाँ पे मैं एक इमेज अपलोड कर देता हूँ, ठीक है। एसेट में आते हैं, एसेट में आते हैं, यहाँ पे इमेज अपलोड करते हैं, ठीक है। अपना डाउनलोड्स में आता हूँ, ये वाला जो आपका इमेज होगा, नहीं ये वाला इमेज कहाँ गया है, एक मिनट, ये वाला इमेज डाउनलोड्स में ही ऑनलाइन सर्टिफिकेशन नाम से है। तो ये हम लोग करते हैं यहाँ पे online certification dot zip file में, ओके। तो इसको हम पहले जिप फाइल को ओपन कर लेते हैं, ठीक। ये रहा आपका जिप फाइल और ये इसमें है लाइसेंस फ्री टेक्स्ट है आपका जेपीजी फाइल को हमको देखना है। तो इसमें फिर से वापस आते हैं, यहाँ पे आते हैं और इसको ऑन करते हैं, यहाँ पे आते हैं, इसमें अपलोड कर देते हैं, ठीक है। ये रहा आपका, काफ़ी सही लग रहा है ना ये। इसको हम लोग अगर फुल साइज़ करेंगे तो ये देखो आपको कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। Start your learning journey today, या तो आप अगर कोई और लिखना चाहते हो यहाँ से, जैसे आपको अगर ये डालना है तो आप ये डाल सकते हो। यहाँ पे पेस्ट करते हैं हम लोग, ठीक है। और अगर साइज बढ़ाना तो साइज बढ़ा सकते हो आप, ये देखो आप। लेकिन साइज़ जो थी वो हमारी सही लग रही थी, काफ़ी अच्छी तरह से लग रही थी ये। लाइन हाइट में टू कर दूंगा तो ये काफ़ी एक्सपेंड होके लगेगा, ठीक है। इसे इसको मैं कॉपी करता हूँ, पेज भी में दूसरा पेज में ऐड करता हूँ और इसको डिलीट करते हैं, यहाँ पे पेज भी मैं ऐड करते हैं और यहाँ पे मैं दूसरा इमेज ले लेता हूँ एक, देखता हूँ कौन सा इमेज सही लगेगा यहाँ पे। तो ये वाला, ठीक है, ये वाला ले लेते हैं, इसको हम लोग डाउनलोड करते हैं। वैसे जो आपका बैकग्राउंड कलर है ना उसको अगर मैं चेंज करूँ, ये देखो आपका ये वाइट रह जाएगा। तो यही चीज़ ध्यान देना है। तो इसको एक काम करना पड़ेगा कि हमें जो बैकग्राउंड है ना उसे हमें ट्रांसपेरेंट करना होगा, ठीक है। तो मैं डाउनलोड पीएनजी तो कर लेता हूँ, यहाँ से सेव कर लेता हूँ पीएनजी। ये हमारा पीएनजी फाइल डाउनलोड हो गया है और इसमें आता हूँ, ठीक है। इसी को मैं सीधे अपने मैकबुक में इसको बैकग्राउंड इमेज जो इसका है हटा देता हूँ, ठीक है। ये बैकग्राउंड रिमूव हो गया और सेम मुझे यही काम करना पड़ेगा जेपीजी वाली फाइल में भी। रिमूव बैकग्राउंड करते हैं, ठीक है। बैक आता हूँ, ये देखो आपका लर्निंग का ये वाला बैकग्राउंड चेंज हो गया। इसमें चेंज हुआ कि नहीं हुआ देख लेता हूँ एक बार। नहीं, इसमें अभी चेंज नहीं हुआ है, वैसे हो तो जाना चाहिए था इसको। नहीं, अभी चेंज नहीं हुआ, इसको मैं फिर से करता हूँ क्विक एक्शन, रिमूव बैकग्राउंड, ठीक है। चेंज तो हो रहा है, नहीं पता कहाँ जा रहा है ये। चलो कोई बात नहीं, हम लोग फिर से इसमें आते हैं और इसको अगर हम चेंज कर दें दूसरे वाले से, डाउनलोड्स में आते हैं, यहाँ पे चूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये देखो काफ़ी सही लग रहा है और इसका अगर बंद करोगे आप तो इसका जो इमेज है वो भी चेंज हो जाएगा, लेकिन आप इसको भी चेंज कर सकते हो, ठीक है। ये जो आपका इमेज है इसको भी चेंज कर सकते हो। सेट डार्क मोड अगर आप यहाँ पे ऑन करोगे, ठीक है, तो आप यहाँ पे डार्क मोड का भी एक इमेज चूज़ कर सकते हो, ठीक है। अगर इसको मैं पूरा वाइट कर देता हूँ, यहाँ पे देखो, अगर पूरा वाइट कर देता हूँ, ठीक, और इसको भी अगर मैं कलर इसका नॉर्मल सा वाइट करूँ और बैकग्राउंड डिटेल कर दूँ, ठीक, ये हो गया आपका। अब डाउनलोड पीएनजी करूँ अगर मैं, यहाँ पे देखो इसमें आते हैं, ठीक है, ये देखो आपका बैकग्राउंड इमेज जो था वो वाइट हो गया है। और इसी चीज़ को अगर मैं कन्वर्ट इमेज बैकग्राउंड इमेज हटा दूँ और चलते हैं यहाँ पे अपने डार्क मोड वाले में, तो ये देखो आपका डार्क मोड में इसे सेट करते हैं, ठीक है। इसको मैं बंद बंद करूँगा, ये देखो आपको कुछ इस तरह से डार्क मोड में दिखेगा, लेकिन अच्छा नहीं लग रहा है काफ़ी ये। तो डार्क मोड में हम लोग कोई नया इमेज इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि देखो यही दिक्कत होती है जब मैं वीडियो बनाता हूँ और बता कि वीडियो बनाना पड़ता है तो काफ़ी टाइम लगता है, ठीक है। तो ये देखो हम लोग का जो इमेज था वो सेट हो गया है सही से। आप चाहो तो यहाँ पे इमेज चेंज भी कर सकते हो, अभी जो हमने इमेज रखी हुई थी वही रखते हैं हम लोग, ठीक है। लाइट मोड में ये रख लेते हैं, डार्क मोड में दूसरा चेंज कर देंगे हम लोग, ठीक है। ये हो गया आपका। इसका मैं सेकंड पेज जो ऐड किया था ये सेकंड पेज में ही चेंज कर रहा था। और पेज व्यू में अगर आए हम लोग, पेज व्यू में आते हैं, इंडिकेटर करते हैं हम लोग बीच में, ठीक है। एक पेज ये आपका, एक पेज ये हो गया, ठीक है। ये पेज पहला, ये पेज दूसरा। इसमें जो लिखा हुआ है उसको चेंज करता हूँ, learn from the best where you are, ठीक है। इसको मैं कर देता हूँ कुछ इस तरह से, सेव करते हैं, ठीक, ये हो गया। और इसको जो ये आपका बटन लगा हुआ है इसको मैं थोड़ा सा साइज़ इंक्रीज़ करता हूँ और इसकी मैं विड्थ दे देता हूँ, विड्थ अराउंड हंड्रेड की, ठीक है। यहाँ पे रखते हैं और एंड स्पेसिंग कर देता हूँ फिफ्टी, ठीक है। यहाँ पे आते हैं और इसको कर देता हूँ सेमी बोल्ड, इसको करते हैं कंटिन्यू, या तो गेट स्टार्टेड लिखते हैं, ठीक है, गेट स्टार्टेड, ठीक हो गया। ये आपका जो वेलकम स्क्रीन का पेज था वो बन के तैयार हो गया है। अब चलते हैं किस पे, अपने सेकंड वाले पेज पे, जो होगा हमारा लॉगिन का पेज। रजिस्टर का मतलब एक तरह से सेकंड वेलकम स्क्रीन रहता है, लेकिन ये लॉगिन का रहेगा, ठीक है। या तो वेलकम करते हैं इसको, वेलकम टू कर देते हैं, ठीक है। हटाते हैं इसको, यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक, ये हो गया आपका। और ये कॉलम लगा ही है तो इमेज रखते हैं बीच में हम लोग, एक ये कॉलम इसको सेंटर करते हैं। इमेज को मैं चेंज कर देता हूँ, किससे चेंज करना है, एसेट से। एसेट कौन सा है आपका, अगर मान लो मैं यही रखता हूँ, ठीक है, ये रखता हूँ और ये मैं रखता हूँ बीच में इसको, इसे हम लोग कर देते हैं थर्टी टू और यहाँ पे मैं लिखता हूँ लेट लेट्स यू, यहाँ पे लेट्स यू इन करते हैं, ठीक है। स्पेसिंग देता हूँ टेन की, और ये जो कंटेनर है आपका इसको थोड़ा साइज़ देता हूँ मैं कंटेनर की, ठीक है। ये हो गई साइज़ इसकी, थोड़ा सा और साइज़ बढ़ाता हूँ, सभी साइड से टेन की मैं वो दे देता हूँ बॉर्डर रेडियस। एलिवेशन अगर देना है तो दे सकते हो आप, लेकिन एलिवेशन अच्छा नहीं लगेगा तो कंट्रोल जेड करता हूँ, ठीक। यहाँ पे आते हैं जो आपका फिल वाला कलर, इसको प्राइमरी बैकग्राउंड करता हूँ जो हो जाएगा पूरा white. Border colour secondary background करेंगे तो नॉर्मल सा ये ब्लैक दिखेगा, लेकिन थोड़ा सा और काम करते हैं यहाँ पे, ठीक है। यूज़ कलर करते हैं, हाँ ये सही लग रहा है ये, ठीक है। इसको मैं थोड़ा साइज इंक्रीज़ करता हूँ, इसकी डुप्लीकेट करता हूँ और इसको डुप्लीकेट करता हूँ, ठीक। रो रखते हैं इसमें, इसमें, ठीक है, पैडिंग हो जाएगी सभी साइड से। और यहाँ पे फेसबुक का हमें वो रखना है, फेसबुक का या गूगल का हो गया तो आइकॉन रखते हैं, ठीक है। आइकॉन करता हूँ यहाँ पे, आइकॉन, ठीक, फेसबुक, फेसबुक हो गया। इसका जो कलर होगा वो ब्लू कलर में होगा। कंटिन्यू विद फेसबुक, और आइटम स्पेसिंग देता हूँ टेन की। कॉपी करते हैं इसको, ठीक, इसको रो को कॉपी करता हूँ मैं और इसमें पेस्ट करता हूँ, ठीक। इसको करते हैं गूगल के लिए, तो मैं गूगल का जो कलर है रेड वाला इसको रख देता हूँ। यहाँ पे करते हैं गूगल, ठीक है, गूगल हो गया, साइनिंग विद गूगल करते हैं इसको। और यहाँ पे अगर साइनिंग विद एप्पल करना है, कंटिन्यू विद एप्पल करते हैं, ठीक है, कंटिन्यू विद एप्पल हो गया आपका ये। और अगर आपको कुछ और ऐड करना है तो यहाँ पे कर सकते हो, कंटिन्यू विद गिट हब कर सकते हो, ठीक है। यहाँ मैं गिट का भी डाल देता हूँ, गिट हब, ठीक, ये हो गया आपका। और एक स्पेस यहाँ पे डिवाइडर ऐड करना पड़ेगा, तो मैं एक काम करता हूँ, ये जो रो है आपका, ठीक है, इसको दे देता हूँ। और रो के अंदर डिवाइडर तो ऐड ऐसे होगा नहीं, तो इसके लिए हम लोग काम कर सकते हैं, जो कंटेनर है आपका इसी को मैं रख लेता हूँ, ठीक है, और इसकी जो विड्थ है उसको इंक्रीज़ कर देता हूँ, ठीक है। वन नाइनटीन का इधर हो गया, डुप्लीकेट करते हैं इसको और इसको दोनों साइड से स्पेस दे देते हैं और बीच में रखते हैं टेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे और, और जो ये है आपका, इसको आप दूसरा कलर भी दे सकते हैं, जैसे मैं नॉर्मल अगर ये दे दूँ, इसको भी नॉर्मल अगर ये दे देता हूँ, ठीक है। और हाइट छोटी करते हैं इसकी, वन, ये टू सही है, और ये अगर हम और करें वन कर दें, ठीक, हाँ ये वन सही है काफ़ी, तो वन ही रखता हूँ मैं, ठीक है। ये हो गया आपका। और यहाँ पे मैं नीचे लाता हूँ, बटन एक रखता हूँ, ठीक है। बटन रहेगा, बटन इसलिए है क्योंकि मैं यहाँ पे अगर sign in sign in with password कर देते हैं, ठीक है। अगर आपको मान लो ईमेल से साइन इन करना है, पासवर्ड से साइन इन करना है, तो आप यहाँ पे साइन इन करके यहाँ पे क्लिक करके साइन इन कर सकते हो, ठीक है। और मेल पे आते हैं, यहाँ पे मेल चूज़ कर लेता हूँ मैं, ठीक, काफ़ी सही लग रहा है ये। और एक चीज़ और देना पड़ेगा हमें यहाँ पे, अगर यूज़र के पास पहले से अकाउंट है तो रिच टेक्स्ट में आते हैं, नीचे रखते हैं रिच टेक्स्ट, ठीक है, ऑलरेडी हैव एन अकाउंट, ठीक है, S I G N sign up करते हैं, ठीक जी। ऑलरेडी हैव एन अकाउंट का इसे हमें ब्लैक करना होगा, और ब्लैक नहीं, इसको ब्लैक नहीं करना है, सेकेंडरी टेक्स्ट रखते हैं। जो ये साइन अप का है इसे हमें ब्लू करना होगा, ठीक है। ये ब्लू हो जाएगा तो काफ़ी सही रहेगा आपका ये। और मीडियम रखते हैं इसको, सेमी बोल्ड, ठीक है, ये हो गया आपका। और ये बन के आपका ये साइन अप का पेज है, मतलब सेकंड वाला वेलकम का जो पेज है वो रेडी हो गया है। तो ये देखो आप, इधर आप अगर स्पेसिंग दे दोगे तो काफ़ी सही तरह से लग रहा है, ठीक। आप इसको चेंज भी कर सकते हो, जैसे मान लो अगर यहाँ पे स्टार्ट योर लर्निंग टुडे लिख देते हैं, ठीक है, स्टार्ट योर लर्निंग टुडे करता हूँ, ठीक है, और इसको मैं सेंटर कर देता हूँ, ठीक, काफ़ी सही लग रहा है ये। और आप इसको स्क्रॉलेबल ऑन कर दोगे तो दिक्कत होगी, इसलिए आप इसमें स्पेसिंग भी दे दो साथ साथ में, स्पेसिंग से फ़ायदा ये होता है कि अगर आपका छोटा बड़ा भी अगर ये होता है ना, मतलब मोबाइल साइज़ छोटी बड़ी भी होती है तो काफ़ी सही तरह से रहता है ये। अगर आप इसको स्क्रॉलेबल बंद करोगे और आप चाहोगे यहाँ पे फ़ोन छोटा करने को, जैसे मान लो ये आपकी साइज़ है, अगर आप इसको छोटा करोगे ना, ये देखो आप, ये देखो ओवरफ्लो करने लगेगा, ये देखो ओवरफ्लो हो जाएगा। इसलिए मैं ज़्यादा रिकमेंड करता हूँ कि आप जो साइज़ है, जो आपका ये कॉलम है, इसको हमेशा ऑन करके रखो, ठीक। स्क्रॉलेबल का जो है उसको ऑन करके रखो, जिससे ये होगा कि आपका ये जो देखो इसे कोई ओवरफ्लो नहीं होगा, साइज़ कितनी बड़ी भी हो जाए कितनी छोटी हो जाए, इसमें कोई असर पड़ने वाला नहीं है आपके डिज़ाइन में। लेकिन मैं एक प्रॉपर जो रेस्पॉन्सिव डिज़ाइन होता है उसका वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका वेलकम का सेकंड पेज, ठीक है। तो मैं साथ साथ में एक्शन बनाते चलता हूँ। यहाँ पे क्लिक करके हम लोग चलेंगे वेलकम टू पे, ठीक है, वेलकम टू पे चलेंगे, ठीक है। ट्रांजिशन टाइप आप स्लाइड अप स्लाइड डाउन भी कर सकते हो। स्लाइड मैं राइट कर देता हूँ, सेव करता हूँ इसको। अगर मैं प्रीव्यू करूँ इस पर क्लिक करके, यहाँ पे क्लिक करके आपको दूसरे पेज पे आना, बट ये सेव होगा नहीं क्योंकि नहीं पता क्या इशू आता है इस समय FlutterFlow के अंदर। देखो मैंने एक्शन बनाया बट एक्शन सेव नहीं हुआ इसका। वेलकम टू पे आते हैं, ठीक है, सेव करते हैं इसको। सेव हो गया है, लेकिन अगर हम अभी प्रीव्यू करेंगे वो काम नहीं करेगा। चलो इसको हम लोग हो गया हमारा। अब आते हैं साइन इन का पेज बनाते हैं, ठीक है, S I G N sign in का पेज बनाते हैं। क्रिएट पेज करता हूँ, यहाँ पे हटाता हूँ इसको, ठीक है। और साइन इन के लिए हमें सिंपली करना क्या है, यहाँ पे अपना एक तरह से ये तो हमको रखना ही होगा, तो यहाँ पे हम ऐप बार ऑन कर देते हैं अपना, ये रखते हैं, ठीक है। इसको हटा देता हूँ और जो ये आपका ऐप बार है इसका जो बैक, ये आपका मतलब जो होता है एलिवेशन जो होता है उससे मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है। एलिवेशन को अगर मैं जीरो कर दूँ यहाँ पे, ठीक सही हो जाएगा ये आपका। यहाँ पे आते हैं, लॉगिन करते हैं अकाउंट में, तो यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर देता हूँ, कॉलम को करता हूँ सेंटर में, लॉगिन टू योर अकाउंट करता हूँ, ठीक है। और इसको मैं फॉन्ट साइज बढ़ा देता हूँ, लॉगिन टू योर अकाउंट, ठीक है। फॉन्ट साइज और बढ़ाते हैं इसकी, ये आपका रहेगा बोल्ड में, ठीक है। और अगर और साइज़ बढ़ाएंगे देखें कैसा लगता है ये, और साइज़ बढ़ा के, ठीक, बोल्ड को हटा के मगर मैं सेमी बोल्ड करूँ, ठीक है, कभी कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अगर मैं सभी साइड से पैडिंग दे देता हूँ, ठीक है, या तो इसको सेंटर कर दूँ मैं, लॉग इन टू your account. वैसे जो आपका ये फॉन्ट है ना वो काफ़ी अच्छा लग नहीं रहा है, तो इसलिए मैं मॉन्स्टर ही रख, मॉन्स्टर नहीं पता नाम क्या है इसका, लेकिन कुछ है नाम, मॉन मॉन्ट सेरट है, ओके मॉन्ट सेरट को रखता हूँ, ठीक है।
और साइड में देखें कैसा लगता है ये। हाँ ठीक है, इस काफ़ी सही लग रहा है, ठीक है, ये अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे आते हैं, एक हम लोग रखेंगे कंटेनर, पहले कंटेनर रखते हैं यहाँ पे। और पहले एक काम करते हैं, इसको रैप कर देते हैं ना, रैप करने से आसान हो जाएगा हमें। यहाँ पे मैं पहले रैप करता हूँ इसको, इसके अंदर ऐड करता हूँ कंटेनर और डुप्लीकेट कर देता हूँ कंटेनर, ठीक है। जो आपका ये रैप है ये हॉरिजॉन्टल नहीं, ये वर्टिकल रहेगा, ठीक है। और जो स्पेसिंग रहेगी इस रैप के अंदर वो रहेगी आपकी ट्वेंटी की स्पेसिंग रहेगी, ठीक है। ये हो गया आपका। इसको मैं साइज़ इंक्रीज़ करके इतना लेके आता हूँ, विड्थ छोटा करता हूँ इसको भी और डुप्लीकेट करता हूँ इसको, ठीक है। थोड़ा सा जूम करेंगे यहाँ पे, तो कंटेनर के अंदर हमें क्या करना है, रखना है एक रो, एक रो रखना है। सभी साइड से मैं फाइव की पैडिंग दे देता हूँ, ठीक है। आइकॉन डालते हैं एक यहाँ पे, आइकॉन हो जाएगा। उसके बाद टेक्स्ट फील्ड रहेगा ये, ठीक, जो आपका टेक्स्ट फील्ड है। उसके बाद यहाँ पे आप जो आपका ये साइड में बॉर्डर दिख, सॉरी अंडरलाइन जो दिख रहा है उसको हटाने के लिए आप इसको नन कर दोगे तो सही रहेगा। ये कंटेंट की पैडिंग दे देता हूँ सभी साइड से, टेन की पैडिंग देता हूँ, ठीक है। ये पैडिंग हो गई टेन की सभी साइड से, ठीक। ये जो आपका आइकॉन है इसमें रहेगा हमारा मेल, यहाँ पे लिख देता हूँ ईमेल अपना, इस इसको हटा देते हैं, यहाँ पे इंटर योर मेल करते हैं, ठीक है, your mail, enter your mail copy करते हैं, इसको कर देते हैं पेस्ट। यहाँ पे ये जो पासवर्ड है, पासवर्ड मैं कर देता हूँ ये वाला कुछ इस तरह से, ठीक है। और ये रहेगा enter your password, enter your password, ठीक। और ये कैसी फील्ड रहेगी, इसको ऑटो फोकस बंद कर देना आप, नहीं तो बार बार इसी पे हमेशा आता रहेगा आपका पॉइंट। जब भी आप इस पेज को ओपन करोगे ना, वैसे ही आपका कीबोर्ड ऑन हो जाएगा। तो यहाँ पे पासवर्ड क्या रहेगा, विजुअल पासवर्ड करते हैं और ये पासवर्ड फील्ड है, ठीक है। हम लोग कर देते हैं इसको टॉगल करते हैं, टॉगल साइज जो रहेगा आपका आइकॉन कलर का, इसको मैं ब्लैक करता हूँ बिल्कुल। और पासवर्ड फील्ड है आपका, ये देखो ये चीज़ हमको थोड़ा सा साइज इंक्रीज़ करके, ठीक है, ये सही है। और एक काम और करते हैं, जो कंटेनर है इसको मैं बॉर्डर रेडियस दे देता हूँ टेन का, इसको भी बॉर्डर रेडियस दे देता हूँ टेन का, ठीक है। ये आपका बॉर्डर रेडियस टेन का हो गया, ठीक, काफ़ी सही लग रहा है ये, ठीक है। और इसको हम लोग यहाँ तक आते हैं, ठीक, अगर आप रिमेंबर भी करवाना चाहते हो तो आप रिमेंबर करवा सकते हो इसको। रिमेंबर मतलब आपको करना क्या होगा कि इस डिवाइस आईडी आपको अपने फायरबेस के अंदर सेव कर लेना है, ठीक है। और अगर जैसे ये फायरबेस के अंदर इसी डिवाइस से अगर आपका ऐप ओपन होता है, वैसे ही अपने आप पासवर्ड और ईमेल ले लेगा, लेकिन आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है फ्लटर फ्लटर में, ठीक है। एक बार आपका अकाउंट लॉगिन हो गया तो बार बार वो लॉगिन हो जाएगा, ठीक। तो रिमेंबर का हमें बनाने की ज़रूरत है नहीं इसमें, तो सीधे आते हैं साइन इन पे। मैं बटन यहाँ पे ऐड करता हूँ, ठीक है, बटन ऐड करते हैं ये वाला, और यहाँ पे लिखते हैं साइन इन करते हैं, ठीक। और विड्थ जो होगा वो हंड्रेड का होगा, इसको मैं साइज़ इंक्रीज़ कर देता हूँ, इसकी थोड़ी साइज़ बड़ी करता हूँ यहाँ पे। फॉन्ट साइज़ देखते हैं, फॉन्ट साइज़ ट्वेंटी सही है। और इसको जो बॉर्डर रेडियस है इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ करके करता हूँ टेन का, ठीक, सही लग रहा है ये। अगर आपका यूज़र पासवर्ड भूल गया है तो आप यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का भी बना सकते हो। सॉरी, मैं बार बार वही चीज़ ले देता हूँ जो मुझे बनाना रहता है। यहाँ पे करते हैं फॉरगेट पासवर्ड, फॉरगेट पासवर्ड, ठीक है। यहाँ पासवर्ड की स्पेलिंग जो होगी डब्ल्यू ओ आर डी होगी, ठीक है। और टेक्स्ट में रखते हैं यहाँ पे जो कलर होगा आपका, इसको ब्लू रख देते हैं। और इसे मैं कर देता हूँ, इसे ब्लू रखने की ज़रूरत नहीं है, इसको मैं रेड रखता हूँ कि समझ में आ जाए हाँ ये पासवर्ड की फील्ड है, ठीक, ये हो गया। और इसी में आएंगे और जो हमने यहाँ पे अभी वो ये चीज़ बनाया था इसको एक कॉपी करता हूँ, साइनिंग में आता हूँ, इसी को पेस्ट करता हूँ यहाँ पे, ठीक है। पेस्ट करने के बाद ये कंटिन्यू विद जो गूगल का हमने ये बनाया था इसी चीज़ को मैं कर लेता हूँ कॉपी। साइनिंग में आते हैं, यहाँ पे एक बनाता हूँ रैप, रैप रखते हैं यहाँ पे और ये रहेगा हमारा वर्टिकल में, इसी के अंदर पेस्ट करते हैं कंटिन्यू विद गूगल। और ये जो आपका कंटेनर है कंटिन्यू विद फेसबुक करते हैं इसी में, इसी रैप के अंदर, ठीक है। जो आपका ये रैप था इसी के अंदर करते हैं, रैप के अंदर कंटिन्यू विद फेसबुक, ठीक है। आप चाहो तो सिर्फ इसका आइकॉन ही रखवा सकते हो, ठीक है, लेकिन मैं इसको ऐसे ही कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छा लगेगा अगर देखता हूँ एक बार करके। ट्वेंटी की स्पेसिंग देखता हूँ और अगर मैं इसको सही से स्पेस दे दूँ, ठीक है, सही लग रहा है ये, ठीक है। और अगर इसको स्क्रॉलेबल ऑन कर दें और फोर्टी का स्पेस सभी को दे देता हूँ तो ये नॉर्मल तरह से अपने पोजीशन में आ जा रही है, ठीक। वेलकम इसमें आते हैं और यही चीज़ को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ, साइनिंग में आता हूँ, सेम चीज़ को हमें पेस्ट करना होगा तो इसे पेस्ट कर देंगे, ठीक है, आपका इसको ऊपर कर देते हैं और स्क्रॉलेबल बंद करना होगा, फोर्टी का स्पेसिंग नहीं देना है तो ये ऐसा लगेगा। ठीक, तो काफ़ी सही है ये, स्क्रॉलेबल ऑन कर सकते हो आप सेफ्टी पर्पज़ के लिए कि आपका ओवरफ्लो ना हो। ठीक है, और ये भी सही है, ये भी काफ़ी सही लग रहा है। चलो कोई बात नहीं, हमारा ये प्रॉपर बन के तैयार हो गया। आप चाहो तो इसमें सिर्फ लोगो भी रखवा सकते थे अगर आप, चलो एक काम करता हूँ, इसको मैं चेंज ही कर देता हूँ। ठीक है, जो आपका ये रखा हुआ है इसी को मैं कर देता हूँ छोटा, और इसी चीज़ को मैं कर देता हूँ हॉरिजॉन्टल। ठीक है, साइज़ बड़ा करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे जब आप आओगे तो जो ये आपका है इसको आप हटा दो, इसको हटा दो, आपका ये जो रैप है इसके अंदर कंटेनर डुप्लीकेट करते चले जाओ। ठीक, यहाँ पे गूगल का है तो गूगल को रहने दो, आप यहाँ पे कर दो फेसबुक, फेसबुक कर दो सीधे आप यहाँ पे। ये आपका रहेगा ब्लू कलर का, ब्लू कलर का हो गया। और ये एप्पल का है तो एप्पल में आ जाओ, प्राइमरी टेक्स्ट इस पर आ जाओ, और ये गिटहब का है। ठीक है, गिटहब पे भी करा सकते हो आप गिटहब, ये रेड नहीं होता, ये ब्लैक कलर का होता है गिटहब आपका। ठीक है, सेव करते हैं। गिटहब का ये दोनों एक आसपास में अच्छे ही लगेंगे। चलो कंटेनर को उठा के मैं इधर कर देता हूँ, ये वाला कंटेनर है इसको उठा के हम इधर कर देते हैं। ठीक है, अब सही लग रहा है, दोनों ब्लैक ब्लैक आसपास में अच्छे ही लग रहे थे। ठीक है, ये हो गया। आप इसको चाहो तो एक काम और कर सकते हो, जब हमने पाँच की पैडिंग दी है ना यहाँ से, इसको आप टेन कर दो तो काफ़ी अच्छा और लगेगा, ये काफ़ी दूर लगेगा और सही लगेगा ये। ठीक, ये टेन हो गया आपका। Log in to your account, ये बन के रेडी हो गया। ठीक, तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं। आज आप लोगों ने सीखा है किस तरह से हम लोग पेज व्यू ऐड करते हैं, किस तरह से हम लोग टेक्स्ट रखते हैं, किस तरह से हम लोग चेंज करते हैं आइकॉन का कलर या तो फिर कंटेनर हो गया। ठीक है, तो चलिए वीडियो को आज यहीं बंद करते हैं और आप लोग अपना ख्याल रखिएगा, और इसका सेकंड पार्ट भी आएगा जहाँ पे मैं यूआई आपको एक्सप्लेन करके बनाऊंगा। ठीक है, चलिए, have a nice day, bye bye.